बात यहाँ पर चीनी कंपनियों की भी करेंगे, वो पॉकेट जो एक लगातार बिकवाली के गिरफ्त में रहा है। आज हालांकि हमने देखा है बलरामपुर चीनी करीब दो ढाई परसेंट नीचे। कल जो सरकार ने फैसला लिया कि sugar cane juice से दरअसल ethanol नहीं बनाया जाएगा, उसी का इम्पैक्ट sugar स्पेस में देखने को मिला है। अब इसका ज्यादा असर कंपनियों पर इंडिविजुअली क्या बनता दिखाई देगा, आ, बाजार आ, इसे कैसे पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट है समझना। और इसी पर बात करेंगे बलरामपुर चीनी आ, के मैनेजमेंट से और अनुज के पास चलेंगे जो बात करेंगे vivek saraoigi से।
शुक्रिया हर्षिता। और इस समय vivek saraoigi हमारे साथ जुड़ गए हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर बलरामपुर चीनी, इंडिया की सबसे बड़ी sugar mill. Vivek ji, good morning. सबसे पहले तो इतने समय के बाद आपसे बात हो रही है और एक इतने इम्पोर्टेंट इशू पर आपने सबसे पहले cnbc awaaz के साथ बात करने का टाइम दिया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you Anuj for having me.
Okay okay, तो विवेक जी ये बताइए, कल काफ़ी पैनिक था sugar stocks में और इनफैक्ट दो दिन से पैनिक था, और जो हमें सुनने में आ रहा है कि शायद शुगर कंपनियों को इस चीज़ का एक अंदाज़ा था और ऑलरेडी उन्होंने इस चीज़ पर काम करना शुरू कर दिया था, लेकिन आपके हिसाब से ये कितना बड़ा झटका है the fact कि अब sugar cane को यूज़ नहीं कर पाएंगे, sugar cane juice को ethanol के लिए, हालांकि अभी ये सिर्फ एक साल के लिए किया गया है।
तो अनुज, मैं ऐसा करता हूं कि एक पूरी स्टोरी पे एक पूरा पर्सपेक्टिव दे देता हूं तो आसान होगा आज समझना। तो ये किसी को अंदाजा नहीं था, पहली बात। It's a shock, it's a bolt from the blue, I would say. It's a knee jerk reaction. तो मैं दो तरफ सबका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा कि गवर्नमेंट क्या करती थी। तो दो हज़ार पंद्रह में ये पॉलिसी की शुरुआत हुई, वे गवर्नमेंट सेड कि मैं आपके सारे प्रोडक्ट्स को इकट्ठे देखूंगा। तो ये क्या करते थे, एक्सपोर्ट पॉलिसी बनाते थे, ethanol का प्राइस बनाते थे, एफ आर पी देखते थे और किसान कितना गन्ना उगा रहा है और कितनी रेवेन्यू हमको चाहिए, एटसेट्रा एटसेट्रा करके एक फुल प्रोग्राम बना दो हज़ार पंद्रह में। ये सालाना सालाना चलते चलते आज ये आठवां साल है और ये प्रोग्राम सबके लिए आ, सबके हित में निकला। किसान जितना गन्ना बोना चाहता था बो लेता था, इंडस्ट्री अपनी कैपेसिटी बढ़ा देती थी, इंडस्ट्री ethanol में इन्वेस्टमेंट करती थी, sugar एक्सपेंशन में इन्वेस्ट करती थी, जो चीनी बनती थी गवर्नमेंट इंश्योर करती थी कोटा के थ्रू, रियलिस्टिक मूव्स के थ्रू कि एफ आर पी के हिसाब से उनको जितना रेवेन्यू मिलना चाहिए मिलों को, उस पर ध्यान रख के sugar का प्राइस देखती थी। इसके बाद ethanol में जितना डाइवर्शन करना चाहती थी उसके हिसाब से ethanol का प्राइस बनता था, जूस का प्राइस बना, फुल जूस पे जाने का इंकरेजमेंट दिया गया, बी हेवी के प्राइसेस को रिकॉग्नाइज करते थे। बी हेवी क्या है? जूस कि जितनी चीनी आप मोलेसेस में डालते हैं उतना का उतना चीनी का आपको बाजार भाव मिल जाए, उस हिसाब से ये प्राइस डिटरमिन करते थे। तो इतनी प्रैग्मेटिक, इतनी करेक्ट मैथमेटिक्स से, इतनी गहरी सोच से ये पॉलिसी बनी। किसान को उनका पैसा मिलता था टाइम पे, क्योंकि ethanol का कैश फ्लो हमको मिलता था, बैंकर हमारे से जुड़ जाता था। बैंकर को लगा कोई भी प्रॉब्लम नहीं इस इंडस्ट्री में, गवर्नमेंट चीनी का दाम देखती है, ethanol पूरा लिफ्ट हो जाता है, एक महीने में उसका पैसा आ जाता है, सारा का सारा एक एक होलिस्टिक पॉलिसी थी which had so much for the rural economy. इसमें रूरल इकोनॉमी के साथ क्लाइमेट पे बहुत फायदा था। Our honourable prime minister, इन्होंने सारे ग्लोबल फोरम में कार्बन एमिशन कितने बचे वो बताया, दस टका पहले अचीव हो गया सोचने के वो बताया, पंद्रह और बीस की वो और अग्रसर हो गए वो बताया। गवर्नमेंट ने ऑयल कंपनीज के साथ साथ सी एम को कहा कि तुम अपने व्हीकल्स मॉडिफाई करो, वो बारह पे गए, पंद्रह की तैयारी, फ्लेक्स फ्यूल बीस की तैयारी, एक पूरा रनवे बन रहा था कि बीस कैसे जाए। sugar cane क्या रॉ मटेरियल इनफ नहीं था बी हेवी के रूट से, तो गवर्नमेंट ने कहा जूस में इन्वेस्ट करो because that is additional ethanol availability. उसके जूस के करेक्ट प्राइस की डिस्कवरी हो रही थी which would attract new investment. जैसे हमने मिर्जापुर में लगाया, खाली जूस बनता है, आ, खा, खाली ethanol बनता है, एक दाना चीनी नहीं बनती है। इस तरह के इन्वेस्टमेंट को उन्होंने इनकरेज किया और एक पूरी सुंदर पॉलिसी बन गई।
बिल्कुल बिल्कुल।
ग्रेन से कहा ग्रेन कैपेसिटी लगाओ, ग्रेन का दाम अगर बढ़ गया ब्रोकन राइस का बीच सीजन में, बीच सीजन में इन्होंने ethanol का प्राइस रिवाइज किया। सो, हम लोग इस मार्ग पे चल रहे थे कि एफ आर हर चीज की सच्चाई चौबीस घंटा देखी जा रही है, तुरंत एक्सपोर्ट की परमिशन आती थी, etcetera etcetera, estimating the production and therefore defining the surplus. तो मैं इसको जो आपको बोला, आप देखिए इसमें कितना हित है पूरे इकोसिस्टम का, इंक्लूडिंग बैंकर्स। अब ये जो हुआ है, this is a knee jerk reaction. ये अचानक सडनली आके एक ब्रेक लगा दिया, गाड़ी जो चल रही थी, तो ब्रेक लगाने से गाड़ी रुकी नहीं, हल्का सा झटका भी लगा, पैसेंजर्स इंजर्ड भी हुए, if I can give a nice example. So this is a shock from the you know bolt from the blue, we yet to understand it.
okay.
तो गवर्नमेंट क्या चाहती है मैं आपको बताता हूँ। चलिए अनुज आप पूछिए।
हम्म नहीं नहीं बिल्कुल, मैं उसी पे आ रहा था। आपने बोला कि it's a bolt from the blue और it's it's a shock, लेकिन गवर्नमेंट की प्रायोरिटी बहुत क्लियर रही है कि ethanol ब्लेंडिंग हमको पहुंचानी है एक पर्टिकुलर लेवल पर, और जैसा आपने कहा कि ग्रीन एमिशन और ग्रीन फ्यूल पर जाना है, तो एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी तो वो क्लियर है। एक व्यू ये बन रहा है कि ये शायद सिर्फ एक, क्योंकि अब एक बहुत बड़ा जनरल इलेक्शन सर पर खड़ा है और sugar जैसी कमोडिटी को लेकर रिस्क नहीं ले सकती सरकार, इसके लिए किया गया है विवेक जी। तो क्या आपको ये लग रहा है कि ये सिर्फ एक शॉर्ट टर्म मूव है जिससे आपको शायद छह महीने फर्क पड़ेगा, लेकिन उसके बाद वापस चीज़ पटरी पर आ जाएगी? छह महीने गाड़ी आपको स्लो चलानी पड़ेगी, उसके बाद वापस हाईवे आ जाएगा।
तो आ, आपकी बात से मैं सहमत हूँ, ये शायद गवर्नमेंट का प्रोग्राम डिसमेंटल नहीं होगा, ये मेरे को भी पूरा भरोसा है। शायद छह महीना जनरली आप जो कह रहे हैं सारी बातों से मैं वाकिफ हूं और मानता हूं। अब प्रॉब्लम ये है, there is a better way to have done it. अगर ये बात चर्चा करके कहीं कंसल्ट करके की जाती तो उसके बहुत तरीके निकल आते। प्रोडक्शन हम लोग एस्टिमेट करते, बोलते भाई अस्सी परसेंट टेंडर का उठाओ, नी जर्क नहीं होता। मैं सौ तरीके थे इसी लक्ष्य पे पहुंचने का, इस तरीके के अलावा। तो इससे क्या कॉन्फिडेंस हिट होता है मेरे को। शुगर मिल छोड़िए, आप बैंकर को देखिए, किसान को देखिए, एक पूरे माहौल में पैनिक है। आज शेयर होल्डर को देखिए, किसी को भी देखिए, अचानक पैनिक का माहौल बना दिया। सो, ये मेरे हिसाब से, though I must really appreciate the central government and the state government for the way they behaved over the past eight to ten years. इसमें मेरे कोई डाउट नहीं है। ये तीन छह महीने का जो झटका, ये हम बिल्कुल इस हमारे कोई मनाही नहीं है इसमें। चीनी का दाम अगर कुछ कम होता है कंज्यूमर,
आप कह रहे हैं, सॉरी सॉरी मैं एक चीज़ पूछना चाह रहा हूँ, सॉरी, आप आपके आप कह रहे हैं कि ये ठीक है, आप अप्रिशिएट करते हैं गवर्नमेंट का वो, लेकिन आप कह रहे हैं कि और दस तरीके हो सकते थे इसमें, कोई एक दो तरीके आप मुझे बता सकते हैं?
आप हाँ
और हो सकता है कि अगर आप एक कंसल्टेशन करना चाहें अभी भी मिनिस्ट्री से, शायद वो हो सके उस पर काम।
मैं मैं बता सकता तो इनको लेटेस्ट से बता सकता हूँ आपको। तो लेटेस्ट से इनको ethanol डाइवर्शन तीस लाख की जगह बीस लाख करना चाहिए था, आज शायद बारह पंद्रह लाख पे ले आया झटका देके। तो इतना बड़ा झटका की दरकार नहीं थी। अब महाराष्ट्र का व्यू क्लियर है, काफी यील्ड्स की समझ आ गई है। यूपी जो सोचते थे शायद उससे एक दो टका ज्यादा गन्ना है, तो एक पूरी समझ आ गई थी सिस्टम में कि अब कितना प्रोडक्शन होगा ग्रॉस और नेट। अपने we have been predicting from ISMA as Balrampur and as various organizations, we have satellite imagery, we have everything in our hand now. तो अपने बहुत तरीके थे, शायद तीस लाख की जगह बीस लाख डाइवर्शन अलाउ करते, दस का बफर रख लेते, चीनी का जो दाम गिराने का उद्देश्य था वो फिर भी अचीव हो जाता। तो एक तरीका जैसे मैंने आपको बताया, तीस का बीस कर देते, कह देते भैया जो टेंडर है उसका सत्तर परसेंट ले लेंगे, उसके बाद का बाद में जानेंगे, तुम लोग अपना प्रोग्राम उसी हिसाब से बना लो। कल सुबह मेरे को मिर्जापुर फैक्ट्री नहीं बंद करनी पड़ती। सो, तरीके थे, उसमें कॉन्फिडेंस आता लोगों को।
ओके, नहीं आप कह रहे हैं कि वो आपको फैक्ट्री बंद करनी पड़ेगी?
एक बंद करनी पड़ेगी, फिर पांच सात दिन चेंज करके चलानी पड़ेगी। जूस बैन कर दिया ना जी।
हाँ ओके, तो उसमें आपके हिसाब से कितना फाइनेंशियल लॉस आएगा विवेक जी इस अगले छः महीने में?
आ, आ, नहीं, बट उससे लॉस नहीं आएगा क्योंकि ईश्वर की कृपा से बलरामपुर ग्रुप की हमारे समूह की फैक्ट्री एक दूसरे के पास पास है, उसका गन्ना हम दूसरे यूनिट में ले लेंगे और पांच छह दिन में इसको चालू कर देंगे सी ए बी पे।
ओके, तो ऐसा क्या इस समय sugar को लेकर वाकई में थोड़ा रिस्क लग रहा है? क्या प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ने के चांसेस हैं? और एक और दूसरा सवाल मेरा ये होगा कि फार्मर को किस तरीके से लिया जाए इसमें, क्योंकि एक सिक्लिकलिटी खत्म हो रही थी इस सेक्टर में, अब क्या वापस एक थोड़ा सा ये कि ये रिस्क आ जाएगा कि अगर इस तरीके से पॉलिसी में वापस चेंजेस होते हैं तो फिर से एक सिक्लिकलिटी फैक्टर का इशू आएगा, क्या फिर फार्मर थोड़ा डरेगा sugar cane farming से?
नहीं, आज जैसा अनुज आपने कहा कि छह महीने का ही लगता है झटका जनरल इलेक्शन तक, मैं भी उस बात से सहमत हूं। तो I don't think long term ऐसा कोई प्रोग्राम डिसमेंटल होगा, झटका लगेगा, बट एक बार तो शॉक से सब हिल जाते हैं ना सिस्टम में। भाई एक्सीडेंट हुई, हड्डी टूटी तो उसका इलाज तो करना पड़ेगा ना, तो, तो इलाज लगेगा। अब इलाज में जो दर्द होगा सबको सहना पड़ेगा। तो लॉन्ग टर्म कुछ नहीं डिसमेंटल होता दिखता है।
ओके,
चीनी के दाम करेक्ट करने का ये तरीका गवर्नमेंट ने इख्तियार किया, उनको चीनी के दाम घटाने थे।
हाँ,
This is the way in my mind they've chosen it. I am not against their objective or their thinking. I am just against the way it's been done. We could have done it in a much smoother, consultative way, which would have achieved the same objective.
okay,
And it would have kept all the stakeholders confidence intact. हर इंसान जो हमसे जुड़ा हुआ है उसका कॉन्फिडेंस वहीं का वहीं रहता और हम यही डिलीवर कर देते गवर्नमेंट को और उनकी जो मंशा थी उसको अचीव भी कर लेते।
हम्म नहीं, एक तो आपने बोला कि चलिए ठीक है आपको लॉस नहीं होगा क्योंकि आप अपने ग्रुप फैक्ट्रीज में वो एडजस्टमेंट कर लेंगे, लेकिन फिर भी क्योंकि अब जो, हाँ नहीं वो मैं समझ गया, लेकिन अब क्योंकि जो अगले छः महीने के लिए इमेजिन करिए, अब वो जो गन्ने का जूस है वो आपको sugar में ज़्यादा लगाना होगा, ethanol में कम लगाना होगा, तो उस हिसाब से जो करंट sugar के प्राइसेस चल रहे हैं और जो करंट आपका ethanol का मार्जिन है उसके हिसाब से आपके पी एंड एल पर कितना इम्पैक्ट पड़ेगा?
बट ये अनुज छह महीने का झटका है, गन्ना डाइवर्ट कर देंगे। तो Anuj, impossible to calculate that way, but एक ही चीज समझ लें, लॉस सिर्फ एक आएगा एंड ऑफ the day में, चीनी का दाम जो चीनी, बाकी सब ये रिकवर्ड है, क्योंकि आप ethanol नहीं बनाएंगे उतनी चीनी बना लेंगे। So that's not a problem. The problem is चीनी का दाम जो घटेगा इस शॉक से, वही इंपैक्ट सबके पीएल पे आएगा ना। बल, बलरामपुर की बात नहीं, हर एक कंपनी कंट्री में एक ही इंपैक्ट है।
हम्म ओके, तो ethanol के वॉल्यूम्स कितने गिरेंगे आपके यहाँ से विवेक जी? बीस परसेंट तक ethanol वॉल्यूम्स गिरेंगे यहाँ से?
अब ज्यादा ज्यादा हम तो दस करोड़ तो जूस में बिड किया था बलरामपुर ग्रुप ने, दस करोड़ एक्सेप्टेंस आया हमारे पास।
ओके,
अब शायद उसके खिलाफ कल बंद कर दिया तो ए, एक करोड़ के करीब उठे, just a very rough figure, नब्बे लाख जो बन चुका है अब तक। तो इतना तो ethanol का बलरामपुर से गया एक झटके में। अब उसके खिलाफ कुछ सी बनेगा तो I don't know कितना मेकअप होगा, शायद एक दो करोड़ मेकअप हो, तो आठ नौ करोड़ तो हमारा कम हो जाएगा। बट सी वो लॉस एक अलग है, वो चीनी बन जाएगी। अब वो चीनी बन के उसका दाम कम मिलेगा, लॉस वही है।
ethanol गवर्नमेंट को कम मिलेगा, that is clear.
ओके, चीनी बैंक कम। हम्म
दस परसेंट भी मिलेगा कि नहीं, I don't know.
ओ, नहीं नहीं, लेकिन फिर भी क्या होता है ना विवेक जी, क्योंकि मैं इसलिए पूछ रहा हूँ ये चीज़ क्योंकि sugar में मार्जिन कम होता है, ethanol में मार्जिन ज़्यादा होता है। ये एटलीस्ट मेरी समझ है जो मैं पढ़ रहा था कि ओवरऑल इबिटा पर करीब चार से पाँच परसेंट का इम्पैक्ट आएगा।
नहीं नहीं नहीं, जीरो जीरो, ऐसा कोई भी फर्क नहीं है। जो चीनी जाती ethanol में उसी का दाम मिलता है ना अनुज।
ओके,
What sugar you sacrifice in B heavy and juice, वो अगर आपको मार्केट प्राइस में बिक जाता है तो जीरो नुकसान होता है।
हाँ,
इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा और फिक्स कॉस्ट आइडल होते हैं। तो चीनी का दाम जो करेक्ट नहीं मिलेगा उतना ही लॉस है। तो it comes down, boils down to only one thing, चीनी का दाम जो घटेगा लॉस वही है,
ओके।
बाकी कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
कुछ Representation हुआ है क्या इंडस्ट्री की तरफ से Vivek ji?
It all get recover. अब we are in the process, सब लोग हमारा लगे हैं जी।
industry की तरफ से कोई रिप्रेजेंटेशन?
तो साउथ के लोग हैं, CISMA has met, U P S M A is meeting, federation has met, amongst ourselves हम लोग रिप्रेजेंटेशन बना रहे हैं।
हाँ
We have sought time and we will be seeking time with all the concerned people and to sensitize them कि जिस बच्चे को आपने पैदा किया, पाला पोसा और इतनी बढ़िया जगह लाके खड़ा कर दी, अचानक क्या किया भाई।
हाँ, तो आ, आ, विवेक जी, इस समय सिचुएशन क्या है कंट्री में sugar की? इस समय कितनी प्रोडक्शन है, क्या प्राइसिंग चल रही है और क्या इस मूव से क्या प्राइसेस पे इम्पैक्ट आएगा आपके हिसाब से?
तो अनुज गुड क्वेश्चन, बट जवाब अभी लगे हाथ है नहीं। तो मोटी बात, प्रोडक्शन पंद्रह लाख टन से गवर्नमेंट ने पक्का बढ़ा दिया है। मोटी बात,
हम्म
इस नी जर्क रिएक्शन से पंद्रह लाख टन से सत्रह लाख टन प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। देयरफॉर कुछ माल ज्यादा बन जाएगा। डोमेस्टिक कंजम्पशन से मेरे हिसाब से तो कम से कम नहीं भी तो तीन सौ पंद्रह चीनी बनने का आसार हो गया, तीन सौ पंद्रह लाख टन। डोमेस्टिक कंजम्पशन दो सौ पिचासी लाख टन है। तीस लाख इस साल आप सरप्लस क्रिएट कर रहे हैं, उस सरप्लस का क्या करेंगे अब? I am sure good sense will come in. ये प्रोडक्शन हो जाए तो गवर्नमेंट क्या मालूम फिर एक्सपोर्ट आफ्टर इलेक्शन अलाउ करे, क्या करे, I am sure. और देखिए मैं एक चीज और बोलूंगा साथ साथ, गवर्नमेंट पे मेरे को पूरा भरोसा है, इस गवर्नमेंट पे मेरे को पूरा भरोसा है।
ओके,
दस साल में पहली बार मौका मिला है दुखी होने का इनके साथ, तो मेरे को लगता है ये भी ये समझ के सही कर लेंगे,
हाँ हाँ, नहीं नहीं, बिल्कुल, ये बात आप ये बात आपने पहले भी बोली है कि Political stability.
वरना we were very happy and I maintained always to everybody concerned.
हाँ हाँ, नहीं बिल्कुल। और देखिए विवेक जी, ये बात तो आप भी अप्रिशिएट करेंगे कि जनरल इलेक्शन है और मेरे ख्याल से एक काफ़ी बड़ा इलेक्शन है और सब, सब किसी भी सरकार की प्रायोरिटी ये होगी कि इलेक्शन जीता जाए पहले, उसके बाद बाकी चीज़ें देखेंगे, इवन दो मतलब लॉन्ग टर्म पॉलिसी भले ही इंटैक्ट हो। अच्छा, एक ब्रोकरेज रिपोर्ट आई थी उस हाँ बिल्कुल, एक ब्रोकरेज रिपोर्ट आई थी, उसमें ये कह रहे थे कि आ, शुगर कंपनियों ने ऑलरेडी छः महीने का एक ethanol सप्लाई के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है नवंबर दो हज़ार तेईस से अप्रैल दो हज़ार चौबीस का।
अनुज हम लोग साथी तो हैं इसमें। हाँ।
वो डैम कैपिटल की एक रिपोर्ट है। ये कॉन्ट्रैक्ट रहेगा या, या ये कॉन्ट्रैक्ट भी अब खारिज हो जाएगा, क्योंकि इसी पे डिपेंड करेगा कि आपके एफ वाई चौबीस के नंबर्स पर इंपैक्ट आएगा या नहीं आएगा।
धीरे धीरे अगेन I repeat, जो कॉन्ट्रैक्ट है जूस का इनवैलिड है यस्टरडे से। So that contract which was there, which was signed, as I told you, Balrampur का दस करोड़ का जूस का कॉन्ट्रैक्ट साइंड है।
अच्छा, इनवैलिड है वो, okay,
It is terminated yesterday. Whatever production I do till yesterday will be lifted. The rest is terminated.
Okay,
So that contract, even though signed, does not hold good anymore. तो चीनी ज्यादा बनेगी।
तो उसकी आपको sugar बनानी पड़ेगी अब उसका, वो अब ethanol में नहीं जाएगा।
तो अब सारी चीजों, हाँ नहीं नहीं नहीं, को तो कल से रोक दिया ना जूस वाला।
हाँ
अब मैं आपको समझाऊं, हाँ,
नहीं, मैं वही कह रहा हूँ, तो उस तो हाँ
तो उसी फैक्ट्री को मैं सी हेवी बनाऊंगा, उसमें बी हेवी भी नहीं अलाउड है। We are hoping कि गवर्नमेंट उतना बी हेवी का आगे प्रोग्राम दे देगी, तो वो सब चीजें आगे पता, तभी तो प्रोडक्शन बढ़ेगा अनुज।
हाँ हाँ हाँ
जहां चीनी आप सेक्रीफाइस नहीं करेंगे ethanol के लिए, चीनी की चीनी बनेगी।
तो विवेक जी एक और सवाल जो मैं आपसे पूछ रहा था एक,
हम्म
हाँ प्लीज एक्सप्लेन करिए आप। हाँ प्लीज एक्सप्लेन करिए, मैं सुन रहा हूँ।
आप समझो समझो मैजा एक फैक्ट्री का नाम और एग्जांपल लूं, सब सब समझ जाएंगे एक बार में। एक फैक्ट्री में हमारे लेटर से मैजापुर साठ लाख क्विंटल गन्ना क्रश होता है, उसमें हम लेटर से पांच करोड़ ethanol बिट किए। अब वो पांच करोड़ ethanol जीरो हो गया लेटर से, तो साठ लाख क्विंटल की जो रिकवरी आएगी उतनी बोरे चीनी बन जाएगी, तो वो चीनी देश के प्रोडक्शन में जुड़ जाएगी जो कल को नहीं जुड़ती।
हम्म
This is how production will increase all over the country. आप समझे बात? तो वो फैक्ट्री मेरी आइडल नहीं है, बट चीनी बना रही है। अब चीनी बनाने में जो चीनी का रियलाइजेशन होगा वो क्या आएगा वो वक्त बताएगा। आज के दिन because of production increasing there be a bearish bearish impact, bearish impact.
हाँ बस वही है actually.
अब कितना इंपैक्ट होगा, market under shock, will get to know in the next one week.
नहीं बट वो ये, हाँ। नहीं नहीं इशू तो वही है ना विवेक जी, क्योंकि अगर पूरा का पूरा किया ही इसलिए गया कि sugar के प्राइसेस ना बढ़े, तो ऑब्वियसली sugar का रियलाइजेशन भी इस साल में तो बहुत ज़्यादा मिलने से रहा आपको।
इतना कम घटेगा वही बात कर रहा हूं।
हाँ ओके ठीक है, कितना कम घटेगा।
तो एज अनुज आपने भी बोला और मैं भी,
दूसरी चीज़ जो मैं आपसे पूछ रहा था कि हाँ दूसरी चीज़ जो मैं आपसे पूछ रहा था, सॉरी थोड़ा डिले है एक्चुअली विवेक जी, तो इस वजह से थोड़ा इशू आ रहा है आ, कि जो फार्मर्स हैं, फार्मर्स के पास जो विजिबिलिटी थी कि अब हमको इतना रेम्यूनरेशन मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि आपके पास विजिबिलिटी थी उस चीज़ को लेकर, उस पर कुछ इम्पैक्ट आएगा इसकी वजह से?
आप अनुज दो मिनट बात करते फार्मर और दो मिनट फिर लास्ट में बैंकर।
तो फार्मर को भी कुछ तो झटका लगेगा ही। जो पेमेंट हम लोगों ने चालू किया था Balrampur group, we started paying in ten days because we had added capacity, we wanted cane, so my cash flow will get disturbed now. So अब देखना पड़ेगा क्या कितने दिन में पेमेंट कर सकते हैं। कई लोग जो पहले जितने दिन में कर सकते थे, अब बैंकर क्योंकि पीछे हटेगा, वो उसका कॉन्फिडेंस हिलेगा। तो अगर बैंकर पीछे हट गया तो फिर पेमेंट में बहुत डिले हो जाएगा और किसान अलग परेशान हो जाएगा। जहां उसका पांच हजार क्विंटल गन्ना लिफ्ट हो रहा था लेटर से पचास हजार वहां तीस हजार होगा। तो it is going to have a negative impact all over, with the banker, with the farmer, everywhere. क्यों शॉक ट्रीटमेंट है ना अनुज।
ओके,
अगर उद्देश्य, मैं पहली बात क्या कहा, सरकार का उद्देश्य, हमारा उद्देश्य दस साल हमारा साथ दिया है, यही उद्देश्य को अचीव करने का बहुत और तरीके बहुत और तरीके थे।
बिल्कुल बिल्कुल।
There were soft landings on the way, but आप मिलते बताते, मतलब कुछ तो हमारे ऊपर भरोसा करते ना कि हम भी आपको वही देंगे जो आप चाहते हैं, जरा सा साथ मिलके इसका सोल्यूशन बना लेते। तो दर्द इतना ही अनुज, और कोई दर्द नहीं है
तो आपको आपको ज्यादा टीस आपको आपको ज्यादा टीस इस चीज की है कि ये डिसीजन बस ले लिया गया विदाउट एनी कंसल्टेशन और विदाउट एनी कंसिडरेशन की इतने इन्वेस्टमेंट्स एक चीज में हो चुकी हैं।
अनुज। टी, टीस नहीं घाव है, टीस तो उलाना है, छोटी सी चीज है। तो ये तो शॉक लैंडिंग है। तो आप समझिए, टीस उस बात की नहीं कि हमारे को सलाह नहीं की, it's it's not ego, it's it's the way of working, you bringing things to a grinding halt suddenly. तो यही उद्देश्य हम दूसरे तरीके से बखूबी ले आते रास्ते पे। चीज वही होती, सरकार का उद्देश्य जनरल इलेक्शन है, महंगाई सरकार को पसंद नहीं, सर माथे उनकी पूरी इज्जत रखते और यही चीज करके दे देते। तरीका बड़ा अजीब है और इससे बहुत बेटर तरीके थे जिसमें किसी का सिस्टम का कॉन्फिडेंस नहीं हिलता।
बिल्कुल। ओके, तो हाँ, विवेक जी, मेरे ख्याल से अभी भी आप अगर एक एज इंडस्ट्री एक रिप्रेजेंटेशन लेके जाएं सरकार के पास तो शायद सुने उस चीज़ को, अगर आप ये कन्विंस कर सकें उन्हें।
जाएंगे जाएंगे,
हाँ बिल्कुल, अगर आप उन्हें कन्विंस कर सकें कि इस फैसले को चेंज करके भी आप इस ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव बहुत क्लियर है कि चीनी की कीमतें नहीं बढ़नी चाहिए।
पूरी उम्मीद है। यही उद्देश्य गवर्नमेंट,
बॉटम लाइन ये है।
और हम उनके साथ हैं, हम उनके साथ हैं, ये और बोल दूं मैं, और उन पे पूरा भरोसा, ये भी और बोल दूं, जो ये वक्त है जब फ्रैक्चर रिपेयर हो रहा है या वो कास्ट लगा है तो वो जैसा दिखने में लगेगा, दिखने में खराब लगेगा और काम करने में मुश्किल होगी, दिनचर्या में मुश्किल होगी, तकलीफ वही है।
ओके ओके, तकलीफ हो रही है। चलिए बिल्कुल, थोड़ी तकलीफ तो है यहाँ पर। विवेक जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आज आप हमारे साथ जुड़े और इत, इत, इतने कॉम्प्लेक्स इशू को आपने इतने अच्छे तरीके से समझाया, एकदम एक बेसिक लैंग्वेज में, और ऑल the best आपको आगे के लिए।
Thank you. चलिए भाई, thank you.